Well hello dosto, इस video में हम सीखेंगे कि साउंड को हम कैसे Manipulate करते हैं अपने तरीके से, जैसे हमको चाहिए हमको वैसे ही Manipulate करना है साउंड को, तो कैसे करते हैं। मैंने एक छोटा सा सैंपल बनाया है, पहले हम सुन लेते हैं फिर उसके बाद देखते हैं इसको कैसे बनाना है।
शाम से ढलती हुई ज़िंदगी मेरी।
तो बेसिकली इसमें कैसा फील हो रहा है कि एक वोकल अपनी जगह से हिल रहा है तो दूसरा वोकल उसकी जगह पे आ रहा है, जैसे दूसरा वोकल उसकी जगह से हिल रहा है तीसरा वोकल उसकी जगह पे आ रहा है। तो ऐसा हमने एक लूप बनाया है, जैसे हमने ये ऊपर ऑटोमेशन दिख रही है, तो ये लूप कैसे बनाया जा सकता है, इसको अगर ज़्यादा ध्यान से बनाएं तो वो ज़्यादा अच्छा बनेगा ये। तो वही बात है, टाइम देने की बात है। तो इसको हम कैसे बनाएंगे हम सीख लेते हैं आज। इनको मैं डिलीट कर देता हूँ एक्स्ट्रा वोकल्स को, कैसे क्या है। तो मेरा मेन वोकल ये है।
शाम से ढलती हुई ज़िंदगी मेरी।
तो अभी हम इन ट्रैक्स पर काम नहीं करेंगे, वन टू थ्री पर नहीं करेंगे, इन पे मैंने पहले किया हुआ है। तो हम इसको दूसरे ट्रैक पे असाइन कर देते हैं, ट्रैक नंबर फाइव पे कर देते हैं। चलो ठीक है, सबसे पहले हमको क्या करना है कि अच्छे से इसकी पिचिंग कर लेनी है न्यू टोन से, ताकि हमको बाद में दिक्कत ना हो। और यहाँ पे हम क्या करें,
शाम से,
और यहाँ पे हम लेंगे एक ऑटो ट्यून ले लेंगे, थोड़ा सा टेक्सचर को अच्छा बनाने के लिए। यहाँ पे ज़्यादा थोड़ा हल्का सा ज़्यादा स्केल चूज़ कर लिया, स्केल चूज़ कर लिया हमने यहाँ से ये माइनर। और देख लेते हैं हम क्या करना, बस इतना ही करना है, हल्की सी हमको
शाम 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 से,
फ़िलहाल हमको इतना ही करना है, ज़्यादा करना नहीं है इसमें।
शाम शाम।
ओके, अभी हमको क्या करना है, इसमें थोड़ा सा फ्लैंगर यूज़ करना है,
शाम से शाम से ढलती हुई,
थोड़ा डिले बढ़ाएंगे हम, थोड़ा सा ड्राई।
शाम से शाम से ढलती हुई ज़िंदगी मेरी।
ओके, यहाँ से अभी हम क्या करेंगे, एक रिवर्ब लेंगे अच्छे टेक्सचर इफेक्ट के लिए, थोड़ा सा वाइड।
शाम
अभी पर ज़्यादा मज़ा नहीं आ रहा इसमें।
शाम शाम से ढलती हुई ज़िंदगी मेरी।
अभी मैंने थोड़े से लोज काटे हैं, थोड़े हाइज काटे हैं, थोड़ा सा रिवर्ब को और क्लियर करने के लिए।
शाम से ढलती हुई ज़िंदगी मेरी।
तो अभी हमको रिवर्ब से पहले एक प्लगइन यूज़ करना है, नाम है पैनोमेटिक। इसको एक तरीके से हम पैनोमेटिक का ट्यूटोरियल भी लगा सकते हैं। इसको हम यहाँ पे क्या करेंगे, डिटैच कर लेंगे और अपने रिकॉर्डिंग सेक्शन में जाएंगे, यहाँ पे करेंगे राइट क्लिक और सारे चीज़ों को बंद कर देंगे, नोट्स, ऑडियो, क्लिप सबको बंद करेंगे, सिर्फ ऑटोमेशन को ऑन रखेंगे, हमको सिर्फ ऑटोमेशन करनी है। तो इसको बीच में रखना है, हमको टाइमर लगा लेना है, ऑडियो चालू करनी है, थोड़ा पीछे। अब हमको एक सराउंड इफेक्ट बनाना है,
शाम से ढलती हुई ज़िंदगी मेरी।
ठीक है। ये हमने इफेक्ट बना लिया इसका। बाकी स्टार्टिंग में पहला बनाएंगे जब इतने सारे धागे धागे से नहीं दिखाए गए, क्योंकि मैंने पहले से बनाया हुआ है वो, तो इसलिए दिखा रहा है, तो कोई बात नहीं, शो करने का तो क्या है। अभी हमको क्या करना है, इसको बंद, इसको हम क्या करेंगे, पिच करेक्टर करेंगे इसको यहाँ से। और बाकी ये मेथड मैं पहले भी दिखा चुका हूँ, बट एग्जैक्ट ये वाला नहीं दिखाया था मैंने, साउंड सराउंड सराउंड साउंड वाला। तो कंट्रोल ए, यहाँ से हम अपना स्केल चूज़ कर लेते हैं, बी माइनर, इसको हम और स्नैप टू स्केल भी कर लेते हैं ताकि, और यहाँ से सेंटर। वेरिएशन को नहीं करना है यहाँ से क्योंकि फिर रोबोटिक हो जाएगा, तो हमको थोड़ा सा नेचुरल चाहिए।
शाम शाम से ढलती हुई ज़िंदगी मेरी। शाम से ढलती।
मैंने थोड़ी वेरिएशन बढ़ा दी है यहाँ से, तो क्या इससे थोड़ा सा और, थोड़ा सा और नेचुरल लगेगा, हल्का सा, ज़्यादा बढ़ाने से तो और ख़राब हो जाएगा, बट ज़्यादा नहीं बढ़ाई मैंने, हल्की सी बढ़ाई है। इसको हम नया ट्रैक देते थे जल्दी सी, track number six, track number six पे हमको क्या करना है,
शाम से
हल्का सा इक्यू कर लेते हैं हम इसमें थोड़ा सा,
शाम शाम से शाम से ढलती हुई।
यहाँ से थोड़ा सा ऑटो ट्यून, ऑटो ट्यून से एक अच्छा टेक्सचर आ जाता है। वैसे ज़्यादा ज़रूरत है नहीं इस सिचुएशन में इसकी, बट फिर भी मैंने टेक्सचर के लिए इसे यूज़ कर लिया है। और यहाँ पे मैंने बी माइनर स्केल चूज़ कर लिया, थोड़ा सा ह्यूमनाइज कर लिया, क्योंकि जैसे हम ज़्यादा लोगों के साथ हारमोनी बनाते हैं वो ज़्यादा नेचुरल होती है। अब न्यूटन से बनाएंगे थोड़ी सी अननेचुरल तो हो जाएगी तो, बट यहीं से हम अपनी ट्विक करके थोड़ा बहुत, जैसे कि मैंने यहाँ से ह्यूमनाइज बढ़ा दिया, ऐसे छोटे मोटे ट्विक करके हम थोड़ा सा ज़्यादा नेचुरल कर सकते हैं इसको।
शाम से ढलती।
यहाँ पे मैंने डिले यूज़ किया है, तो अभी मैं दिखा देता हूँ, यहाँ से मैं इसे कनेक्ट कर देता हूँ। ज़्यादा मैंने कुछ नहीं किया था, अभी मैं डिफ़ॉल्ट कर देता हूँ इसको। चलो
शाम से शाम से शाम से
सेम इसमें भी हमको वही करना है, पैनोमेटिक डिटैच, ताकि हमको बाद में उसका सराउंड साउंड बनाने में ईजी हो। अभी हम इसके अकॉर्डिंग बनाएंगे अब पैनोमेटिक, ठीक है। आर दबाया हमने, अभी हम इसको लेफ़्ट से शुरू करेंगे, ठीक है। जो थ्री डी साउंड बनाने का प्रोसेस होता है वो भी ऑलमोस्ट सेम सा ही होता है, उसमें भी पैनोमेटिक यूज़ होता है, बट वो हल्की सी अलग टेक्निक है, तो वो हम कभी किसी और वीडियो में कवर करेंगे। अभी हम क्या कर देते हैं, न्यूटन को कर देते हैं डिलीट, क्योंकि हमको डिफ़ॉल्ट पोजीशन पे चाहिए। तो वापस से पिच क्रैक करेंगे मेन सैंपल को, और यहाँ से कंट्रोल ए हल्का सा नीचे लेके जाएंगे। स्केल सेलेक्ट कर देता हूँ मैं, B minor, snap to scale, सब कुछ स्केल पे रहेगा। फिर
शाम से ढलती हुई ज़िंदगी मेरी, शाम से
थोड़ा सा वेरिएशन यहाँ से दे देता हूँ।
शाम से ढलती हुई।
ये ज़्यादा नेचुरल लग रहा है तो इसका भी हमको सोल्यूशन निकालना पड़ेगा। इसको ट्रैक नंबर सेवन में देंगे हम, यहाँ पे हमने डाल दिया इसको ट्रैक नंबर सेवन में।
शाम से ढलती हुई शाम
अभी हमको हाइज नहीं चाहिए, सब्स नहीं चाहिए,
शाम से ढलती हुई।
और हमने लो मिड काट दिया ताकि मडीनेस ख़त्म हो जाए,
शाम से
क्योंकि ये पहले ही अननेचुरल लग रहा है, तो यहाँ से लो मिड काटना ज़रूरी है।
शाम से ढलती हुई ज़िंदगी।
इस पर हम क्रोमेटिक ऑटोट्यून यूज़ करेंगे क्योंकि ये बहुत ज़्यादा अननेचुरल हो रहा है, ज़्यादा भी नहीं करेंगे, हल्का सा, बिल्कुल बिल्कुल हल्का सा, गड़बड़ हो जाएगी ज़्यादा करने से।
शाम
थोड़ा सा मोनो कर देते हैं इसको इधर से, इसको साइड वाले को स्टीरियो कर देते हैं थोड़ा सा।
शाम से ढलती।
इस पर भी हम अभी पैनोमेटिक यूज़ करेंगे, सेम डिटैच।
अभी हम एक का रेफरेंस ले लेते हैं, यहाँ से रेफरेंस लेना थोड़ा अच्छा होगा। एक अभी हमने क्या किया था, हमने लेफ्ट लेफ्ट से स्टार्ट किया था, अभी हम राइट से स्टार्ट करेंगे।
शाम से ढलती हुई ज़िंदगी मेरी।
तो हमने इसको कर दिया यहाँ से, अभी ऑन कर लेते हैं हम सब चीज़ों को। अब यहाँ से अब थोड़ी सी लेवलिंग कर देते हैं इनकी। अभी फाइनल प्रोडक्ट दिखाने का टाइम हो गया है कि हमने क्या बनाया है। ये जब हम किसी सॉन्ग में इस इफ़ेक्ट को यूज़ करेंगे ना, तो मार्केट में एक नई चीज़ निकल के आएगी कि एग्जैक्ट थ्री डी साउंड भी नहीं है, तो मतलब एक enviroment बना दिया हमने थ्री डी वाला इसमें, और साथ साथ हारमोनी के साथ थ्री डी enviroment काफ़ी कुछ नया इफ़ेक्ट है, तो सबको पसंद आएगा ये।
शाम से ढलती हुई ज़िंदगी मेरी।
तो अभी ये कैसा इफ़ेक्ट बना रहा है कि एक वोकल आया, जैसे ही उसने अपनी पोजीशन हटाई तो दूसरे वोकल ने उसकी पोजीशन ले ली, दूसरे वोकल ने अपनी पोजीशन हटाई तो तीसरा वोकल आ गया। तो ऐसे ही राउंड राउंड घूम रहे हैं सारे वोकल, एक एक तो enviroment बना रहे हैं, ऊपर से एक बहुत ज़्यादा अच्छा हारमोनी इफेक्ट आ रहा है, तो सब कुछ मिल के एक बेहतरीन सा कुछ इंस्ट्रूमेंटल कॉम्बिनेशन बन रहा है। तो ये इफेक्ट आप किसी भी अपने सॉन्ग में ट्राई कर सकते हैं। I am sure कि बहुत ज़्यादा एक हाई लेवल तक ले जाएगा आपके सॉन्ग को। तो मुझे नीचे कमेंट्स में ज़रूर बताना कि इफ़ेक्ट कैसा लगा, और अच्छे से समझ में नहीं आया कि पर्सनली मिल जाती है एफ एल पी तो मैं ज़्यादा अच्छे से समझ पाता, तो मैं ये एफ एल पी भी दे दूँगा सेम अपने वोकल्स के साथ, तो इसके साथ भी ट्राई कर सकते हो कि कैसा कुछ है ये प्रोजेक्ट और कैसे हमको स्टडी करना है। तो डिस्क्रिप्शन में इसकी एफ एल पी भी मिल जाएगी, तो आराम से डाउनलोड करके चेक कर लेना कि एग्जैक्ट में चीज़ है क्या। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर आपकी वीडियो पसंद है तो इस वीडियो को लाइक करो, शेयर करो अपनी फ्रेंड्स फैमिली के साथ जो भी म्यूजिक में इंटरेस्टेड हैं। तो चलिए दोस्तों, ओवर एंड आउट।